हेलो फ्रेंड्स, SONI BOUTIQUE में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम 40 इंच चेस्ट साइज़ का फोर डॉट सिंपल ब्लाउज़ की कटिंग देखेंगे। तो सबसे पहले हम कपड़े को डबल फोल्ड में बिछाएंगे। तो यहाँ से देखिए, ऐसे हम अपना चेस्ट का चौथा भाग लेंगे और डेढ़ इंच अपना सिलाई मार्जिन लेते हुए हम कपड़े को डबल फोल्ड में कर लेंगे। अच्छी तरह से सेट कर लेंगे। मेजरमेंट आप स्क्रीन पे देख सकती हैं। अब यहाँ से हम एक सीधा निशान लेंगे और अपनी लंबाई देखेंगे। तो लंबाई यहाँ पे हमें पंद्रह इंच तैयार करना है, तो हम सोलह इंच पे निशान लगाएंगे। एक इंच बढ़ा के लेंगे जो हमारी दोनों साइड में सिलाई मार्जिन जाएगी। अब इन दोनों निशानों को मिलाते हुए सीधा कर लेंगे। अब हम अपना शोल्डर देखेंगे तो शोल्डर हम यहाँ से छः इंच का रखेंगे। तो यहाँ से हम छः इंच पे अपना शोल्डर लेंगे, एक निशान नीचे की साइड से भी लेंगे। अब इन दोनों निशानों को सीधा करेंगे और यहाँ से हम अपना आर्म होल रखेंगे पौने छः इंच पे और इस निशान को आगे की साइड बढ़ा लेना है। अब यहाँ से हम अपनी गुलाई लेंगे तो गुलाई हम पास से देंगे, पौने एक इंच की दूरी से हम इसकी गुलाई लेंगे। अब यहाँ पे हम अपना सिलाई मार्जिन छोड़ेंगे और अपने चेस्ट का नाप लगाएंगे। तो चेस्ट हमारा दस इंच का लगाएंगे, चालीस का चौथा भाग दस इंच। अब अपने आर्म होल का नाप ले लेंगे। तो आर्म होल हमें साढ़े आठ इंच तैयार करना है, तो ये हमारा साढ़े आठ इंच पे फिक्स आ रहा है। अब यहाँ पे भी हम चेस्ट का चौथा भाग लगा लेंगे दस इंच और इन दोनों निशानों को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे अपना शोल्डर लेंगे तो शोल्डर हम तीन इंच का रखेंगे। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से जो हमारा गला ओपन होगा वो हमारा गला साढ़े आठ इंच ओपन होगा, तो हम नौ इंच पे निशान लगाएंगे। आधा इंच हमारा ऊपर शोल्डर पे जब सिलाई करेंगे तो यहाँ पे ये आधा इंच ऊपर की साइड दब के आएगा, तो हमें आधा इंच बढ़ा के लेना है। अब यहाँ से जो इसमें फैलाव लेंगे वो हम साढ़े तीन इंच का रखेंगे। तो यहाँ से हम साढ़े तीन इंच का इसमें फैलाव देंगे और इन निशानों को आपस में मिलाते हुए सीधा कर लेंगे और इस निशान को यहाँ से मिला लेंगे। अब अपने गले का शेप ले लेंगे। तो यहाँ पे हमें गोल गला तैयार करना है। अगर आप कोई डिज़ाइन करना चाहती हैं तो आप इसमें कर सकती हैं। अब यहाँ पे देखिए, पीछे का हम डॉट लगाएंगे तो यहाँ पे हम ग्यारह इंच पे अपना डॉट लगाएंगे। साढ़े दस इंच पे ही हमारा तैयार आएगा, आधा इंच हमारा ऊपर की सिलाई के लिए।
अब यहाँ से जो हम दूरी लेंगे वो हम साढ़े चार इंच की दूरी पे लेंगे। जैसे हमारा गला ओपन होता है उसी हिसाब से हम इस डॉट को आगे पीछे कर सकते हैं। तो यहाँ से आप चार इंच साढ़े चार इंच तक आप यहाँ पे दूरी इसकी ले सकती हैं। अब यहाँ पे हम आधा आधा इंच का अपना सिलाई मार्जिन रखेंगे और इन निशानों को भी इस पॉइंट से तिरछा मिला लेंगे। तो ये हमारे सभी निशान लग चुके हैं। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे।
फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा। हमारे चैनल पे आपको ऐसे ही इजी स्टेप के साथ कटिंग और स्टिचिंग की वीडियो मिलती रहती है। फ्रेंड्स, अगर आप और भी साइज़ों की ब्लाउज़ की कटिंग देखना चाहती हैं तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकती हैं। अब हम इस सभी निशानों पे छोटे-छोटे कट लगा लेंगे। तो ये हमारा बैक पार्ट की कटिंग कंप्लीट होती है। अब हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ से देखिए एक इंच हम बढ़ाते हुए कपड़े को डबल फोल्ड करेंगे। तो साइड से हमें एक इंच बढ़ाते हुए लेना है। अब यहाँ से एक सीधा निशान लेके और यहाँ से इस एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है इसको हम कट करके अलग कर लेते हैं। अब यहाँ से हम अपनी लंबाई लेंगे। तो देखिए लंबाई हमें पंद्रह इंच तैयार करना है। एक इंच हम सिलाई मार्जिन रखेंगे और एक इंच अपने डॉट के लिए लेंगे। टोटल हम आगे का सत्रह इंच पे अपनी लंबाई लेंगे, दो इंच बढ़ा के लेंगे। अब यहाँ से हमें सेम निशान लगाना है जो हमने बैक पार्ट में लगाया है। छः इंच पे अपना शोल्डर रखा है, पौने छः इंच पे अपना आर्म होल रख लेंगे और ऐसे करते हुए अपने सभी निशान को कंप्लीट कर लेंगे। अब यहाँ पे हम अपना शोल्डर रखेंगे। तो शोल्डर हम तीन इंच का लेंगे जितना हमने बैक पार्ट में लिया है। अब यहाँ से आगे का गला छः इंच ओपन होगा तो साढ़े छः इंच पे निशान लगाएंगे। तीन इंच हमारा ऊपर की साइड है तो यहाँ पे भी हम तीन इंच पे निशान लगा लेंगे और इन निशानों को ऐसे सीधा कर लेंगे और इस निशान को यहाँ से मिलाते हुए अपने गले का शेप ले लेंगे। अब यहाँ पे अपना देखिए शोल्डर पे जो है अंदर की साइड हम आधा इंच डाउन करेंगे। तो यहाँ से हमें अंदर की साइड आधा इंच लेते हुए यहाँ से इस पॉइंट से तिरछा मिला लेना है और इस निशान को आगे की साइड बढ़ा लेना है। अब यहाँ पे भी हम अपनी गोलाई लेंगे। तो यहाँ से हम अपनी गोलाई पौने एक इंच की दूरी से देंगे। आप एक इंच भी कर सकती हैं, एक इंच पे भी अपनी ये गोलाई ले सकती हैं। अब यहाँ पे देखिए यहाँ से अपने चेस्ट का नाप लगाएंगे। तो चेस्ट का चौथा भाग दस इंच, एक इंच अपने डॉट के लिए लेंगे और डेढ़ इंच अपना सिलाई मार्जिन। सेम निशान नीचे की साइड भी लगाएंगे और इन दोनों निशानों को आपस में मिलाएंगे। इसी लाइन पे हमारी सिलाई आएगी। अब यहाँ से हम अपना डॉट पॉइंट लगाएंगे। तो यहाँ से देखिए डॉट पॉइंट हमने बैक पार्ट में जो है ग्यारह इंच पे लगाया है। तो इसमें हम साढ़े ग्यारह बारह इंच तक कर सकते हैं। इसमें हम आधा इंच एक इंच तक डाउन कर सकते हैं।
क्योंकि ये एक सिंपल ब्लाउज़ है तो इसका जो नोक ऊपर की साइड ज़्यादा चढ़ के ना आए, इसके लिए हम यहाँ से एक इंच इसको डाउन करेंगे। बैक पार्ट से हमने फ्रंट पार्ट में एक इंच डाउन किया है। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से हम चार इंच की दूरी लेंगे और इन निशानों को यहाँ से सीधा कर लेंगे। तो हम अपने चेस्ट का दसवां भाग लेते हैं इसकी दूरी लेने के लिए। अब यहाँ से हम दो इंच की दूरी लेंगे, इस साइड से भी हम दो इंच की दूरी लेंगे और इस साइड से हम तीन इंच की दूरी लेंगे। तो ऐसे करते हुए हम अपने चारों डॉट को कंप्लीट कर लेंगे। इस वाले निशान को आर्म होल की साइड ले जाएंगे और इसे साइड में ले जाएंगे और इस वाले को फ्रंट में ले जाएंगे। तो ये हमारे सभी चारों डॉट लग चुके हैं। अब हम अपना सिलाई मार्जिन रखेंगे। तो सभी डॉट पे हमें आधा आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेना है। फ्रेंड, जब भी आप स्टिक के साथ ब्लाउज़ की कटिंग करेंगी, परफेक्ट फिटिंग के साथ आएगा। तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। इससे जुड़ी आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकती हैं। तो ये हमारे तीनों डॉट पे अपने सिलाई मार्जिन हो चुकी है। अब हम अपना नीचे का सिलाई मार्जिन लेंगे। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से हम सवा एक इंच का यहाँ पे साइड में डॉट लेंगे और इस साइड से भी हम सवा एक इंच का लेंगे। टोटल हम यहाँ से अढ़ाई इंच का नीचे का डॉट लेंगे। यहाँ से देखिए, हमने टोटल यहाँ पे अढ़ाई इंच लिया है दोनों साइड से और इन दोनों निशानों को यहाँ से ऐसे डॉट से मिला लेंगे। तो नीचे का डॉट हम अढ़ाई इंच लेंगे। तो ये हमारे सभी निशान लग चुके हैं, इसकी भी हम कटिंग कर लेते हैं। अब इन सभी डॉट पे हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे। हम सेम निशान नीचे की साइड भी उठा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, इन डॉट का जो निशान है वो हम दूसरे पार्ट में भी ले लेंगे। तो ये हमारा निशान कंप्लीट होता है। चलिए हम बाजू की कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ से देखिए, जो फैब्रिक बचा हुआ है हम इसी में से अपना बाजू कट करेंगे। तो यहाँ से हम इसे फोर राउंड में ऐसे फोल्ड कर लेंगे।
कपड़े को सीधा कर लेंगे। अब फ्रेंड यहाँ पे देखिए ये हमारा कपड़ा छोटा पड़ रहा है तो यहाँ पे हमें ज्वाइंट करना होगा। तो यहाँ से हमें जो लंबाई तैयार करना है वो सात इंच तैयार करना है, लेकिन ये कपड़ा हमारा कम है तो हम यहाँ पे ले लेंगे और मेन फैब्रिक से हम बढ़ाते हुए एक इंच अपना स्टिच कर लेंगे। अब यहाँ से हम इसको डाउन करेंगे तो यहाँ से हम साढ़े तीन इंच पे डाउन करेंगे। तो साढ़े तीन इंच चार इंच तक आप इसे डाउन कर सकती हैं। अब इस निशान को यहाँ से हमें तिरछा मिला लेना है। अब हम अपना आर्म होल का जितना हमने आर्म होल लिया है सेम उतना ही हम यहाँ से भी अपने बाजू की गोलाई लेंगे। तो यहाँ से हम साढ़े आठ इंच पे निशान लगाएंगे। नीचे की साइड कपड़ा कम बच रहा है तो हम यहाँ पे अलग से ज्वाइंट कर लेंगे। आगे की गोलाई हमारी सात इंच है तो सात इंच पे निशान लगाते हुए यहाँ से हम ऐसे तिरछा मिला लेंगे। अब हम अपना आधा आधा इंच का यहाँ पे आधा इंच अंदर की साइड और आधा इंच बाहर की साइड लेते हुए अपनी गोलाई लगा लेंगे। फ्रेंड जब भी आप स्टिक के साथ बाजू की कटिंग करेंगी आपका एक बराबर से बाजू आएगा। अब यहाँ से हम इसको ओपन कर लेंगे। अब दो पार्ट को ऐसे ओपन करेंगे और अपनी गहराई कट करेंगे। तो ये हमारे बाजू की कटिंग कंप्लीट होती है। अब यहाँ पे जो थोड़ा सा कपड़ा कम बच रहा है उसमें हम अलग से पट्टी ज्वाइंट कर लेंगे। अब ऐसे हम अपनी हुक के लिए पट्टी कट कर लेंगे। तो यहाँ से हम डबल फोल्ड में ऐसे फोल्ड करते हुए अपनी हुक के लिए पट्टी कट कर लेंगे। चलिए हम मेन फैब्रिक पे कटिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लैस को निकालते हुए अच्छी तरह से सेट कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए इसको हम सेट करेंगे। नीचे की किनारी को छोड़ते हुए हमें इसे अस्तर वाले कपड़े को सेट करना है और इसे हम रफली कट कर लेंगे। ये हमारा कट हो चुका है। जब हम इसको स्टिच करेंगे तो फाइनल कट करेंगे। पहले हमें ऐसे ही सेट करते हुए रफली कट कर लेना है। तो यहाँ से हमने मेन फैब्रिक को डबल फोल्ड में करते हुए दोनों पार्ट को एक साथ हम यहाँ पे कट कर लेंगे। फ्रेंड्स अगर आप हमारी स्टिचिंग की वीडियो देखना चाहती हैं तो हमारे चैनल पर पहले से भी स्टिचिंग की भी वीडियो अपलोड है, तो आप जाके वहाँ पे देख सकती हैं। फ्रेंड्स हमारी हर कटिंग डायरेक्ट कपड़े पे होती है और परफेक्ट फिटिंग के साथ होती है, तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चलिए मिलते हैं फिर किसी नई कटिंग के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।